नमस्कार हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चल पर आप सभी का स्वागत है रेडियोजी फाइब सीकेड में डिक्टेशन लिखने के लिए एप्रोक्स एटनेट वर्ड्स है संतुलित परियावरण में ही जीवन का विकास संभव है प्रकृती द्वारा जिस परियावरण का निर्मान किया गया है वह सभी जीवधारियों के अनुकूल है जनसंख्या की असाधारण व्रिधी और ओद्योगी की करण की प्रगति ने प्रदूशन की समस्या को जन्म दिया है इस समस्या ने आज ऐसा विकराल रूप धारण कर लिया है जिससे पूरी मानवता पर संकट आ गया है वायू, जल या भूमिके भौतिक, रासायनिक या जैविक गुणों में होने वाले ऐसे अन्चाहे परिवर्तन जो जीव समुदाई के लिए किसी ना किसी रूप में हानिकारक सिध्ध होता है उसे ही प्रदूशन कहा जाता है प्रदूशन की समस्या विश्व के सबसे बड़े दुख का कारण बन चुगा है वायू, जल, भोजन तथा ध्वनी की प्रदूशन नगरों और कस्बों में अपनी विकराल शक्तियों एवं सीमाओं का प्रदर्शन कर रही है हालंकी संसार के समस्त जीवजन्तु छोटे-छोटे प्राणी और नागरिक प्रदूशन की समस्या के शिकार बनते जा रहे है वायू प्रदूशन की समस्या कारखानों, वाहनों और चूलहे से होने वाले धुएं से फैलता है वायू प्रदूशन मानव जीवन के लिए एक बहुत बड़ा खत्रा बन चुका है इसके कारण नगरों में रहने वाले लूग कैंसर, आखों के रूग, फेपणों के रूग आदी से ग्रस्त हो रहे है संपुर्ण भारत में नदियां व नालों का प्रयूग कारखाने और मानव गंदे नाले के तोर पर किया जाता है यहां तक की सबसे पवित्र नदी माने जाने वाली गंगा नदी भी आज के समय में दूशित हो चुकी है इसके अलावा अन्य प्रमुख नदियों का भी यही हाल है इसी दूशित जल का प्रयूग नहाने और पीने में करने से मानवों को गंभी रोग जैसे हैजा, वाईरल, बुखार, आदी जकड लेते हैं दूशित जल का प्रयूग भोजन बनाने के लिए भी किया जाता है, जिसके फल स्वरूग भोजन की दूशित हो जाता है इसके अतिरिक्त भोजन हवा, खादूं और रासायनिक पदार्थों के कारण भी दूशित हो रहा है वायू और जल प्रदूशन के साथ साथ संसार में ध्वनी प्रदूशन की समस्या भी बहुत अधिक है ध्वनी प्रदूशन का सबसे अधिक प्रकोप शहरों और राजमार्गों पर नजर आता है ध्वनी प्रदूशन के कारण अब तक बहुत से लोग अपनी सुनने की शक्ती खो बैठे हैं या फिर उन्हें कम सुनने लगा है उच्च शोर के इस्तर से दिमागी बीमारिया और उच्च रक्त चाप यानी ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है इसमें व्यक्ती अपना संतुलन भी खो बैठता है हलांकी प्रदूशन को रोकने के लिए भिन भिन प्रकार के उपाय भी किये गए है दिल्ली में जब प्रदूशन विरोधी अभियान जैसे C&G बसों के चलने प्रदूशन कारी फैक्ट्रियों से बाहर ले जाने तथा मेट्रो रेल सेवा शुरू होने के बाद से प्रदूशन नियंत्रित कर्ण में महत्त पूर्ण सफलता प्राप्त हुई है आठ वर्षों से पुराने व्यापारिक वाहनों को चलाने पर रोग लगा दी गई है मानव जीवन के लिए वायू का होना बहुत आवश्यक है जानकारी के लिए बता दें सबसे अधिक वायू प्रदूशन कारों रेल गाडियू आधिसे निकलने वाले धुए से होता है स्वक्ष वायू में रासाइनिक सूक्ष्म पदार्थ, धूल, जहरीली गैसें, जैविक पदार्थ, कारबन डाई ओकसाइड आधिके कारण वायू प्रदूशन होता है वायू प्रदूशन की समस्या के कारण लोगों को सांस लेने में परेशानी तथा बहुत सी बीमारियां हो जाती है वायू प्रदूशन की समस्या को रोकने के लिए सबसे अच्छा उपाय है कि परियावरण में शुद्ध वायू को बढ़ाने के लिए अधिक से अधिक संख्या में पेण लगाय जाने चाहिए। जल परियावरण का एक अभिन अंग है जल के बिना हम जीवन के कलपना नहीं कर सकते हैं इसलिए कहा जाता है जल ही जीवन है परन्तु आज ओद्योगी की करण के युग में धर्ती पर जल प्रदूशन एक लगातार बढ़ती समस्या बनता जा रहा है जो मानवों के साथ साथ जीव जन्तुवों को भी प्रभावित कर रहा है मानव गतिविधियों के द्वारा उत्पन जहरीले पदार्थ प्रदूशकों से पीने का पानी का गंदा होना ही जल प्रदूशन है दूसरे शब्दों में जल के बहुतिक व रासायनिक स्वरूप में परिवर्तन करना ही जल प्रदूशन कहलाता है नदी, जीलों, तलाबों और समुद्र के पानी में ऐसे पदार्थ मिल जाते हैं जिससे पानी, प्राणियों और जीव जन्तूओं के प्रयोग करने हेतु योग्य नहीं रहता है इसी वजह से हर एक जीव जो जल पर आधारित होता है वह जल प्रदूशन से अत्यधिक प्रभावित होता है अध्योगी की करन के परिणाम स्वरू आज कारखानों की संख्या में व्रिद्धी हुई है लेकिन इन कारखानों को लगाने से पूर्व इनके अवशिष्ट पदार्थों को नदियों, नहरों, तलाबों आधी अन्य सुरोतों में बहा दिया जाता है जिससे जल में रहने वाली जीवजन्तुओं और पेड़ पौधों पर तो बुरा प्रभाव पड़ता ही है साथ ही जल भी पीने योग्य नहीं रहता दूशित हो जाता है जनसंख्या वृद्धी से मलमूत्र हटाने की एक गंभीर समस्या का समाधान ना समझी में यह किया गया है कि मलमूत्र को आज नदियों वा नहरों में बहा दिया जाता है जिसके कारण जल दूशित होता है थैंक्यू